हेलो स्टूडेंट्स, हम बात करने वाले हैं MPPAT exam 2024 के बारे में। तो यदि स्टूडेंट्स आप MPPAT exam दे रहे हैं तो आपका पेपर कब होगा, कितनी फीस आपको लगने वाली है कॉलेज में, कौन-कौन से कॉलेज हैं, इसके साथ में एग्ज़ाम कब होने वाला है आपका, एप्लीकेशन फॉर्म कब आएंगे, कितनी स्टूडेंट्स आपको एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस लगने वाली है, क्या Syllabus होगा, पेपर Pattern क्या होगा, टोटल जो टॉपिक आपके मन में चल रहे हैं MPPAT से रिगार्डिंग सभी टॉपिक पर स्टूडेंट्स इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं रमाकांत पटेल और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE Academy Chhindwara. तो स्टूडेंट्स आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आएंगे स्टूडेंट्स मई में। जी हाँ स्टूडेंट्स, जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म आएंगे हम आपको यूट्यूब में वीडियो बना के बता देंगे, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सेकेंड वीक में आप लोगों के एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएंगे। MPPAT exam कौन देता है? तो स्टूडेंट्स MPPAT exam जो है एग्रीकल्चर वाले बच्चे, ठीक है, यदि आप मैथ्स से हैं ट्वेल्थ में तो स्टूडेंट्स मैथ्स वाले बच्चे और बायोलॉजी से भी आप हैं तो आप इस एग्जाम की, ठीक है, तैयारी कर सकते हैं। यदि आप ट्वेल्थ रनिंग है, इलेवेंथ रनिंग है तो भी स्टूडेंट्स आप इस एग्जाम को दे सकते हैं। तो ट्वेल्थ रनिंग यदि आप हैं तो स्टूडेंट्स आप अभी से तैयारी में जुट जाइए। ट्वेल्थ पास आउट भी हो चुके हैं तो भी आप इसकी तैयारी कर सकते हैं। इसके बाद में स्टूडेंट्स आपका जो फॉर्म मई में आएगा तो स्टूडेंट्स जून के स्टार्टिंग वीक तक ये आपके फॉर्म भराए जाते हैं। जब भी एप्लीकेशन फॉर्म आते हैं तो आपको 15 से 20 दिन का समय मिलता है एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए। तो एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए आप लोगों को लगेगा आधार कार्ड, इसके साथ में स्टूडेंट्स आपको लगेगी 10वीं की मार्कशीट, क्योंकि 10वीं के मार्कशीट के बेस पर फॉर्म भराए जाते हैं। और यदि आप 12वीं रनिंग है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। 12वीं रिजल्ट आने के बाद में लगता है, तुरंत में रिजल्ट की आवश्यकता नहीं पड़ती है, तो आप फॉर्म भर सकते हैं। फिर जब आपका एडमिशन हो जाता है कॉलेज में, कॉलेज मिलने के बाद में, तब फिर आपको 12वीं की मार्कशीट लगती है। तुरंत में कोई भी मार्कशीट आपको नहीं लगेगी, सिर्फ 10वीं की मार्कशीट के आधार पर आपका फॉर्म भर दिया जाता है। आधार कार्ड लगेगा, एक आपको फोटो लगेगी और आपका सिग्नेचर लगेगा और आपका फॉर्म भर जाता है। फॉर्म कौन सी वेबसाइट पर भरेगा? तो स्टूडेंट्स वेबसाइट है आप लोगों की व्यापम। जी हाँ स्टूडेंट्स, व्यापम की वेबसाइट के माध्यम से फॉर्म भरता है। यदि आप मध्य प्रदेश के बच्चे हैं तो भी भर सकते हैं, अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो भी आप इसके फॉर्म भर सकते हैं, उसके लिए कोई भी, ठीक है, प्रॉब्लम आपको नहीं जाएगी। फिर स्टूडेंट्स करेक्शन, यदि आप फॉर्म भरने में कोई गड़बड़ी कर देते हैं तो करेक्शन हो जाता है। हालांकि आप फॉर्म सामने देख के भरवाएंगे तो गड़बड़ी, ठीक है, आपसे नहीं होगी। Admit Card आप लोगों के जून के जो थर्ड वीक में है, ठीक है, तब आ जाएंगे और जून के लास्ट लास्ट में स्टूडेंट्स ये आपका एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। मतलब ठीक है, लगभग 25 जून से लेकर 30 जून के बीच में संभावित है कि एग्जाम हो जाएंगे आप लोगों के। और फिर जो रिजल्ट है वो आपका जुलाई के सेकंड वीक में, मतलब 15 से 20 जुलाई के बीच में आपका रिजल्ट भी आ जाएगा। और स्टूडेंट्स काउंसलिंग जो है वो अगस्त में चालू हो जाएगी और आपको कॉलेज मिल जाएगा और आपका जो नया सेशन है फिर वो अगस्त के बाद में चालू हो जाएगा। तो ये स्टूडेंट्स आप लोगों की प्रोसेस रहेगी 2024 के एग्जाम की।
इसके बाद में Syllabus Pattern क्या रहेगा स्टूडेंट्स, तो Syllabus Pattern में यदि आप ट्वेल्थ एग्रीकल्चर से हैं तो स्टूडेंट्स आप लोगों को पेपर में फसल उत्पादन आएगा, पचास क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन एक नंबर के लिए रहता है तो पचास नंबर का जो है फसल उत्पादन हो जाएगा। एनिमल हस्बेंड्री पचास क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन एक नंबर का रहने वाला है तो पचास अंक जो है आपको पशुपालन के एनिमल हस्बेंड्री के मिलेंगे। कृषि विज्ञान जिसे हम लोग एलिमेंट ऑफ साइंस कहते हैं, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो सभी के पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन आते हैं। फिजिक्स के पच्चीस, केमिस्ट्री के पच्चीस, मैथ्स के पच्चीस क्वेश्चन और बायोलॉजी के पच्चीस क्वेश्चन आते हैं। तो इस तरीके से आपके सौ क्वेश्चन आते हैं कृषि विज्ञान से, एलिमेंट ऑफ साइंस से सौ नंबर के लिए। तो टोटल पेपर आपका जो है वो दो सौ नंबर का होता है, तीन घंटे का। जी हाँ स्टूडेंट्स, एक सौ अस्सी मिनट का आपको समय मिलता है। कंप्यूटर पर आपका ऑनलाइन पेपर होता है और तुरंत आपको रिजल्ट भी मिल जाता है। दो सौ क्वेश्चन आएंगे, जैसे आप पेपर सॉल्व करोगे तुरंत रिजल्ट भी मिल जाता है। ऑनलाइन पेपर होगा, पेन कॉपी आपको वहाँ पर मिलते हैं, रफ पेज मिलते हैं, फोटो कॉपी वाले पेज। आपको क्वेश्चन को रफ कॉपी में सॉल्व करना होगा, जो रफ पेज मिलेंगे और जो भी आंसर आएगा वो टिक मार्क करते हुए चलना है। अब यदि आपको कंप्यूटर चलाना नहीं आता तो केवल यदि आप एक या दो दिन कंप्यूटर चलाना सीख गए, सिर्फ नॉर्मल बेसिक आपको माउस चलाना आना चाहिए, सिर्फ दो दिन के कंप्यूटर का यदि आपको नॉलेज है तो आप पेपर दे सकते हैं। कंप्यूटर की कोई ज़रूरत नहीं कि भैया आपको कोई सर्टिफिकेट करना है तभी आप पेपर दे पाएंगे। तो यहाँ पर कंप्यूटर नहीं भी लगता, और यदि आप एक भी दिन कंप्यूटर बिना सीखे जाएंगे तो भी आप पेपर दे देंगे, क्योंकि आपको सिर्फ माउस पकड़ना, सिर्फ टिक मार्क करना है आपको, ठीक है। और बाकी पूरा काम आपका जो है रफ कॉपी में होगा, मतलब आपको पेज मिलेंगे उसमें सॉल्व करना है। तो कंप्यूटर की कोई भी टेंशन वाली बात आपकी, ठीक है, इसमें नहीं होगी। इसके बाद में यदि स्टूडेंट्स आप मैथ से हैं या बायोलॉजी से हैं तो स्टूडेंट्स फिजिक्स केमिस्ट्री यदि आप मैथ्स से हैं तो मैथ्स आएगी आपको, फिफ्टी क्वेश्चन जो है फिजिक्स के रहेंगे, फिफ्टी क्वेश्चन केमिस्ट्री के रहेंगे और सौ क्वेश्चन मैथ्स के रहेंगे। मतलब दो सौ क्वेश्चन आपको जो है वो मैथ्स स्ट्रीम से हो जाएंगे। और यदि आप बायोलॉजी से दे रहे हैं तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी आपको आएगी, बायोलॉजी स्टूडेंट्स आपको सौ नंबर की आएगी, मैथ्स से देंगे तो मैथ्स सौ नंबर की आएगी। तो ये स्टूडेंट्स आपका पेपर Pattern होगा। अब Syllabus कहाँ से देखें डिटेल में, तो स्टूडेंट्स आप यूट्यूब पर सर्च कीजिए M P P A T दो हज़ार चौबीस P C B syllabus, M P P A T दो हज़ार चौबीस P C M syllabus, science zone academy लिखकर सर्च कर लीजिए, M P P A T दो हज़ार चौबीस एग्रीकल्चर Syllabus. तो स्टूडेंट्स आपको टोटल Syllabus जो है हमारा मिल जाएगा। इसके बाद में स्टूडेंट्स हम बात करेंगे कि भैया ये पेपर कैसा होता है, तो ये स्टेट लेवल का पेपर होता है। इससे क्या करेंगे आप, तो स्टूडेंट्स इस पेपर को देने के बाद में आप कर सकते हैं बीएससी एग्रीकल्चर, बीएससी हॉर्टिकल्चर और आप स्टूडेंट्स यहाँ पर कर सकते हैं बीटेक इंजीनियरिंग। तो ये तीन कोर्स MPPAT एग्जाम देने के बाद में आप कर सकते हैं। मतलब एग्रीकल्चर में यदि आप अपना फ्यूचर देख रहे हैं, उस फील्ड में यदि आपको जाना है तो आप MPPAT एग्जाम देंगे। तो स्टूडेंट्स यदि हम इसमें चर्चा करें आप लोगों से कि भैया फीस कितनी लगने वाली है, तो जनरल वाले जब इस फॉर्म को भरेंगे तो पाँच सौ रुपये उन्हें फॉर्म भरने की फीस लगती है। S C, S T, O B C वाले जब इस फॉर्म को भरते हैं, जब एप्लीकेशन फॉर्म आता है तो स्टूडेंट्स उन्हें ढाई सौ रुपये लगते हैं। और ये सारा काम जो है वो ऑनलाइन नेट कैफ़े वाले ही करेंगे।
कोर्स आपके पास में क्या है, तो बीएससी एग्रीकल्चर रहेगा, बीएससी हॉर्टिकल्चर रहेगा, ट्वेल्थ आपका होना चाहिए, ठीक है। वो आप पेपर देने के बाद में भी ट्वेल्थ पास आउट होते हैं तो कोई दिक्कत नहीं। काउंसलिंग से पहले अगस्त में काउंसलिंग होगी, तब तक आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट आ जानी चाहिए, क्योंकि आपको काउंसलिंग में मार्कशीट लगती है। तो आपका जो रिजल्ट है और मार्कशीट जो है वो अगस्त से पहले आ जाता है, क्योंकि आपका पेपर मार्च अप्रैल में होता है, ठीक है, और आपका अप्रैल के लास्ट में या फिर स्टूडेंट्स मई में आपका रिजल्ट आ जाता है, मार्कशीट आ जाती है स्कूलों में, तो आपको टेंशन वाली बात ही नहीं है, क्योंकि लगना मार्कशीट कब है, अगस्त में लगना होता है, और आपको समय भी मिल जाता है, आप चाहो तो बाद में भी मार्कशीट दे सकते हो कॉलेज ज्वाइन करने के समय पर। इसके बाद में स्टूडेंट्स आप बीएससी एग्रीकल्चर कौन कर सकता है, तो स्टूडेंट्स एग्रीकल्चर वाले भी बच्चे कर सकते हैं, मैथ्स वाले बच्चे जो पीसीएम से पेपर देंगे वो भी कर सकते हैं, पीसीबी से पेपर देने वाले बच्चे भी कर सकते हैं। और यदि बायोलॉजी वाले बच्चों को यहाँ पर फिजिक्स पसंद नहीं आ रही है तो वो पेपर एबीसी से भी दे सकते हैं। मैथ्स वाले बच्चों को मैथ्स पसंद नहीं आ रही तो वो पेपर चाहे तो पीसीए से भी दे सकते हैं, और मैथ्स वाले बच्चे चाहें तो वो टोटल एग्रीकल्चर से, और बायोलॉजी वाले बच्चे चाहें तो टोटल एग्रीकल्चर तरफ से भी पेपर दे सकते हैं। तो आप अपने पसंद के अनुसार जो है वो सब्जेक्ट सिलेक्शन करके पेपर यहाँ पर दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बीटेक कौन कर सकता है, तो स्टूडेंट्स बीटेक केवल जो है वो मैथ्स वाले बच्चे ही कर सकते हैं, जिनका क्या हो सिर्फ मैथ्स हो, मतलब जिनने पीसीएम से पढ़ा हुआ है, सिर्फ वो पीसीएम से पढ़े हुए वाले बच्चे ही क्या कर सकते हैं, बीटेक इंजीनियरिंग कर सकते हैं। एग्रीकल्चर वाले बच्चे, बायोलॉजी वाले बच्चे बीटेक नहीं करते हैं। तो यदि स्टूडेंट्स आप कोचिंग करना चाहते हैं SCIENCE ZONE ACADEMY के माध्यम से, तो MPPAT की स्टूडेंट्स आप लोगों को कोचिंग SCIENCE ZONE ACADEMY के माध्यम से प्रोवाइड करवाई जाएगी। यदि आप कोचिंग करते हैं तो इसमें आपको तीन घंटे की ऑनलाइन क्लासेस, पूरा MPPAT का कोर्स HD क्वालिटी में रिकॉर्डेड, कोचिंग के नोट्स, कोचिंग के books, practice set, test series, model question paper, previous year के क्वेश्चन पेपर, हर संडे टू संडे आपके टेस्ट होते हैं, डाउट सेशन क्लासेस होती है, मॉक टेस्ट आपको डेली दिए जाते हैं, प्रैक्टिस सॉल्विंग क्वेश्चन आपको मिलते हैं, डीपीपी आपको स्टूडेंट्स डेली की मिलती है, फुल कोर्स विथ रिवीजन हम आपको करवा के देते हैं, और सर्वाधिक मध्य प्रदेश में सिलेक्शन देने वाला एकमात्र कोचिंग संस्थान है स्टूडेंट्स, जिसमें पिछले वर्ष ही स्टूडेंट्स 210 से भी ज़्यादा बच्चों का सिलेक्शन हमारे कोचिंग संस्थान से हुआ है। पूरे मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा एग्रीकल्चर की फील्ड में सिलेक्शन देने वाला एकमात्र कोचिंग संस्थान है। यदि आप भी कोचिंग करते हैं तो बहुत ही कम फीस में आप तैयारी कर सकते हैं MPPAT एग्जाम की। और स्टूडेंट्स आप गवर्नमेंट कॉलेज से करते हैं तो स्टूडेंट्स आपको कैंपस सिलेक्शन भी मिल जाते हैं, और स्टूडेंट्स आपकी डिग्री की वैल्यू भी ज़्यादा होती है और आपको सीखने को भी काफ़ी मिलता है। और फीस में वो लगभग दस से बारह हज़ार रुपये सालाना ही होती है। इसमें स्टूडेंट्स आपको हॉस्टल सुविधा भी मिलती है, रहना खाना पीना सब बहुत ही कम पैसे में होता है, और आपको स्कॉलरशिप भी पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये तक मिल जाती है, और आपको फीस लगती है बारह से पंद्रह हज़ार रुपये ज़्यादा से ज़्यादा, और स्कॉलरशिप इससे दो गुनी तीन गुनी आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है। तो आपका ठीक है स्कोप जो है और आपका जो करियर है वो यदि आप गवर्नमेंट कॉलेज से पढ़कर बनाना चाहते हैं तो आपके लिए ठीक है इंपॉर्टेंट हो जाता है MPPAT एग्जाम को क्रैक करना। तो यदि आप कोचिंग करना चाहते हैं तो आज ही संपर्क कीजिएगा मेरे मोबाइल नंबर 9407384042 पर। मिलेंगे फिर ऐसी अन्य वीडियो के साथ में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.